करीना के बेबी के बाद अब family planning पर बोली है बपाशा जाने के उन्होंने क्या कहा है बॉलिवुड में इस वक्त हर तरफ करीना और उनके बेटे तैमूर की बात हो रही है करीना हाली में मा बनी है वैसे करीना के अलावा शाहिद कपूर की वाइफ मीरा भी कुछ महीने पहले मा बन चुकी है ऐसे में अब एक और बॉलिवर एक्टरस बिपाशा बासू चरचा में है जिनोंने इसी साल एपरिल में शादी की है हाली में एक इंटर्व्यू के दौरान फैमिली प्लान को लेकर बिपाशा ने काफी कुछ कहा बिपाशा से जब फैमिली प्लान के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि बेबो ने शादी के बाद मा बनने के लिए 5 साल तक इंतजार किया ऐसे में कम से कम अभी मैं 2 साल तक वेट करना चाहूंगी करण और मुझे बच्चे पसंद है लेकिन हम दोनों अभी फ्री होकर लाइफ को इंजॉय करना चाहते हैं जब बिपाशा से पूछा गया कि क्या वो बच्चा होने के बाद भी काम करती रहेंगी तो इस पर उन्होंने कहा कि मैं अपनी जिंदगी के आखरी दिन तक काम करती रहूंगी करीना ने हम सब के सामने बहुत ही अच्छा एक्जेम्पल सेट किया है वो प्रेग्नेंसी के आखरी दौर में भी काफी आक्टिव रही कुछ महीने पहले मीडिया रिपोर्ट्स ने दावा किया गया था कि करन सिंग्रोवर और विपाशा बासू अपने पहले बच्चे का वेलकम करेंगे ख़बर के हिसाब से करन और विपाशा गाइनी ऑप्टरिशिन के पास गए थे इतना ही नहीं पिछले महीने बिपाशा लगातार काईबा डॉक्टर्स के राउं भी लगा चुकी हैं हालाकि ये खबर बाद में महज एक अफ़वा बन कर रह गई